नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। एक और अहम खबर के साथ आप सभी के साथ जुड़ चुकी हूं। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम keshav prasad maurya को लेकर के ये बड़ी खबर है। दरअसल keshav prasad maurya ने एक ट्वीट किया जिसके बाद से चारों तरफ सरगर्मी मच गई, खास करके यूपी की सियासत में। आपको बता दें कि यूपी की सियासत में डिप्टी सीएम keshav prasad maurya का नाम एक बड़े तौर पर लिया जाता है, क्योंकि सभी लोगों को पता है कि ये नाम जो है वो बीजेपी के लिए कितना अहम है और यूपी की सियासत के लिए कितना अहम है। लेकिन इस नाम से जुड़ा एक प्रस्ताव भी इस दौरान देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि keshav prasad maurya ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि संगठन सरकार से बड़ा है। अब उनके इस ट्वीट के बाद से लगातार हलचल तेज हो गई है और इस हलचल के बीच में ये बात बिल्कुल साफ है कि आगामी चुनाव से पहले keshav prasad maurya पार्टी से इस पद के लिए इस्तीफा दे सकते हैं। जी हाँ, अगर इस पद को लेकर के अगर वो इस्तीफा देते हैं तो उसके बाद जो है बीजेपी का क्या रुख रहेगा और keshav prasad maurya का क्या रुख रहेगा, इस पर भी कई सारे सवाल जो है वो शुरू हो चुके हैं। लेकिन इन सवालों के बीच में जब से उनके इस्तीफे की खबर सामने आई है तब से चारों तरफ जो हल-, सरगर्मी जो है वो मच चुकी है। उस सरगर्मी के बीच में विपक्ष लगातार आरोप लगाने भी शुरू कर चुके हैं कि बीजेपी के बड़े-बड़े चेहरे जो है वो अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं। लेकिन फिर इन तमाम अटकलों को खारिज करते हुए बीजेपी की तरफ से भी प्रतिक्रिया आती है। बीजेपी का साफ तौर पर ये जहन पर दिखाई दे रहा है और साथ ही keshav prasad maurya के भी चाल चलन से यही पता चल रहा है कि आने वाले समय में keshav prasad maurya भले ही अपने पद से इस्तीफा दे दे, लेकिन बीजेपी उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपना चाहती है और यही वजह है कि उनसे ये पद लेकर के एक बड़े पद का यहाँ पर उनको इजहार दिया जाएगा। बहरहाल देखना यही होगा कि क्या डिप्टी सीएम keshav prasad maurya इस्तीफा देते हैं और अगर वो इस्तीफा देते हैं तो जो अटकलें बीजेपी की तरफ से लगाई जा रही है वो सही साबित होगी या फिर जो अटकलें विपक्ष की तरफ से लगाई जा रही है वो अटकलें सही होंगी। आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, आपको क्या लगता है क्या डिप्टी सीएम keshav prasad maurya इस्तीफा देते हैं और अगर वो इस्तीफा देंगे तो बीजेपी को झटका लगेगा या बीजेपी उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दे करके अपने और यहाँ पर बलबूते को बढ़ाने की कोशिश करेगी। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल हमारे इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।